Hello friends, good morning, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, ये मेरी requested video है कि मेरी बहुत ही प्यारी सब्सक्राइबर एंड व्यूअर ने मुझे रिक्वेस्ट करी थी कि मैं ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को कैसे हैंडल करते हैं, इसकी मैं वीडियो बनाऊं। तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं मैं ये भी शेयर करूं कि कैसे आप अपने ब्लैंकेट को वॉशिंग मशीन में धो सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि काफ़ी बड़ा डबल बेड का मेरा ये ब्लैंकेट डबल लेयर का है और ये मेरे हस्बैंड इसको उठाए हुए हैं, तो सोच सकते हैं कि बहुत ही बड़ा है। और देखिए इधर से मेरे बच्चे भी यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं कि कितना बड़ा है। तो वही है कि इसको मैं आज वॉशिंग मशीन में डालने वाली हूँ। तो चलिए आपके साथ मैं शेयर करती हूँ कि आप भी अपने ब्लैंकेट को कैसे धो सकते हैं। यहाँ पे आप जैसा देख सकते हैं कि मेरा वर्लपूल का ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, सिक्स पॉइंट टू के जी का है ये। और देखिए ये बीच में जो वर्लपूल होती है ना, उसमें ये दिया हुआ रहता है। बाकी और जो वॉशिंग मशीन होते हैं वो ऑटोमेटिक, उसमें ये नहीं रहता। तो हम जो है इसके चारों तरफ ही ब्लैंकेट को अंदर से डाल देंगे और देखिए इस तरीके से, और जो बीच में है वहीं पे आप डायरेक्ट सर्फ डाल सकते हैं या इसका जो बेस बना हुआ है वहाँ भी सर्फ डाल सकते हैं। तो इस तरीके से हम हम लोग यहाँ पे देखिए ब्लैंकेट को इस तरीके से बस इसमें डाल देना है, डरना नहीं है। और इसको स्टैंड पे मैंने रखा है तो इसका जो टब है बिल्कुल भी ज़मीन से नहीं सटेगा। तो स्टैंड मेक श्योर करें कि आपका जो वॉशिंग मशीन है स्टैंड पे है तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो हो सकता है कि इसमें जब पानी आएगा और ये भारी हो जाएगा ब्लैंकेट तो ये ज़मीन से सटेगा। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने भी ब्लैंकेट को डाल दिया और ये देखिए बीच में जो है वो दिख रहा है, इसे अच्छे से वॉश हो जाता है। तो इसके लिए हम लोगों ने ये वर्लपूल का वॉशिंग मशीन चूज़ किया। इसके पहले भी मेरा जो सेमी ऑटोमेटिक था वर्लपूल का ही था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं इजी सर्फ को, जो इसको मैं स्वेटर धोने के लिए यूज़ कर रही हूँ, उसी को इसमें डाल रही हूँ। ये देखिए एक ढक्कन मैंने डाल दिया और ये ढक्कन की जो मेजरमेंट है ये टॉप लोडर की जो सर्फ एक्सेल लिक्विड सर्फ आती है उसी की है। उसी से मैं बस इसमें एक ढक्कन लिक्विड ही, और यदि ब्लैंकेट बड़ा है, ज़्यादा गंदा है आपका तो डेढ़ ढक्कन डाल सकते हैं। तो ये देखिए टॉप लोडर की सर्फ एक्सेल की लिक्विड जो है इसी से आप हमेशा यूज़ करें ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को। इससे क्या होता है कि बिल्कुल भी मिट्टी जैसी कुछ भी लेयर नहीं पड़ती है टॉप लोडर वॉशिंग मशीन में। और जब भी आप टब साफ करेंगे तो बिल्कुल भी परत नहीं होती, बिल्कुल क्लीन रहता है। तो ये देखिए मैं हमेशा इसी को, ये two hundred one one point two litre की है, ये टू हंड्रेड रुपीज़ की है, तो मैं हमेशा इसी से अपने कपड़ों को धोती हूँ।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो है यहाँ पे सर्फ डालना है। यहाँ पे जो है आप डिटॉल या कोई भी अदर आप डाल सकते हैं, कोई भी आप फ्रेग्रेंस डालना चाहते हो। ये देखिए normal, speedy, heavy, delicate option दिए हुए हैं। तो और ये देखिए यहाँ पे प्लग लगा दिया, स्विच ऑन है मेरा। तो इस तरीके से सबसे पहले जो है यहाँ पे मैंने डाल दिया है, इसमें मैंने सर्फ भी डाला हुआ है, यहाँ से पानी आएगा। और देखिए इस तरीके से बंद भी करते हैं, बंद कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये पावर है, पावर को सबसे पहले ऑन करना है। उसके बाद देखिए ये नॉर्मल में हमेशा रहता है, तो हमको ये मुझे डेलिकेट में करना है। यदि आप कपड़ा, आप चादर वगैरह धोते हैं तो हैवी पे करना है, स्पीडी में करना है यदि आप बहुत कम कपड़े धो रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोग्रामिंग को। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ मैं डेलिकेट में डालूंगी। तो ये देखिए इसी को आप जैसे ही दबाएंगे ये डेलिकेट पे चला गया है ना। उसके बाद स्टार्ट और पॉज है। तो अभी सबसे पहले वाटर लेवल को चेक करेंगे हम। तो ये देखिए low, medium, high, very high. तो ब्लैंकेट है तो मैंने वेरी हाई को डाला है। यहाँ पे देखिए वॉश, रिंस और स्पिन है। तो स्पिन को तब करेंगे जब मुझे सिर्फ कपड़े सुखाने हो। तो आप वॉश ऑप्शन को ही क्लिक करते जाएंगे। देखिए तो इस तरीके से तो ये स्पिन में आ जाएगा। स्पिन का मतलब है कि सिर्फ आपके कपड़े सुखाने तो आप स्पिन में करें। और अभी मुझे सब कुछ करना है तो मैं तीनों को ऑन कर दे रही हूँ। इस तरीके से ये आप मेक श्योर कर लें कि आपका जो वाटर लेवल है ठीक है, आपका जो प्रोग्रामिंग है डेलिकेट में है। और मैंने देख लिया है वॉश ऑप्शन भी। अब मैं स्टार्ट कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से स्टार्ट कर दिया है। मैं एक बात बता दूं, सभी वॉशिंग मशीन का अपना अपना प्रोग्रामिंग होता है, एक दूसरे से बिल्कुल भी मिक्स नहीं होता। ये मेरा वर्लपूल का है इसलिए मैं उसी का बता रही हूँ। सैमसंग का दूसरा तरीके से ऑप्शन है। देखिए मैंने स्टार्ट दबाया और वाटर लेवल आना स्टार्ट हो गया। चूँकि मैं नल को हमेशा ऑन रखता हूँ। यहाँ पे मैं बता दूँ कि ये जो नल है इसके लिए स्पेशल आता है। इसकी जो नल का जो मुंह होता है ना वो पतला होता है, ये सभी नल में नहीं फिट होता। और नल को मैं हमेशा ऑन रखती हूँ, चूँकि कभी भूल कर भी आपने यदि ऑन कर दिया और नल आपका खुला नहीं है तो मशीन जलने का डर होता है। तो मैं हमेशा नल को ऑन रखती हूँ और ये डायरेक्ट मशीन को ही ऑफ करती हूँ, मैं डायरेक्ट मशीन को ही ऑन ऑफ करती हूँ। और आप देख सकते हैं कि एक पहले से ब्लैंकेट डली हुई है, ये मैंने रात को ही लगाकर छोड़ दिया था, मैं सुबह इसको धूप में डाली हूँ, ये आप देख सकते हैं। तो मैं इसलिए दिखा रही हूँ कि इतनी बड़ी ब्लैंकेट भी मैंने इसी में धुली है। ये भी डबल लेयर की मोटी सी, ये बहुत बड़ी, उससे भी ज़्यादा बड़ी ये ब्लैंकेट है। ये रात को ही धो चुकी थी इसलिए मैं नहीं दिखा पाई। मैंने सोचा कि क्यों नहीं दूसरी ब्लैंकेट को दिखा दूं। तो ये मेरा उससे भी बड़ा ब्लैंकेट है जो कि मेरा अभी सूख चुका है।
अभी सुबह के ग्यारह बज रहे हैं। ये देखिए पूरी तरह से धुल चुकी है। यही इसकी आ, साइन है कि ये एक भी हरी बटन नहीं जली हुई है और स्विच ऑन है, लाइट भी ऑन है। तो ये देखिए यहाँ पे मैं हस्बैंड की हेल्प ले रही हूँ, चूँकि ये थोड़ा हैवी होता है मेरे से उठाने में। तो ये देखिए यहाँ पे हस्बैंड मेरे फैला रहे हैं। तो मैं बता दूं, मैंने हस्बैंड की जेब को इस बार बहुत अच्छे से सेव करी है, वन थाउजेंड रुपीज़ बचाई है मैंने, चूँकि मैं हमेशा आज तक दस सालों से मैं इसको ड्राई क्लीन करवाती आ रही थी और फोर फोर्टी फाइव हंड्रेड इसमें लग जाते थे मुझे, मतलब समझ लीजिए पैंतालीस सौ रुपये लग जाते थे और दो ब्लैंकेट करवाने का मतलब है थाउजेंड रुपीज़। तो इस लॉकडाउन में मैंने कुछ नया एक्सपेरिमेंट किया है और हमने इस दोनों ब्लैंकेट को घर पे ही धुल दिया, बहुत अच्छे से धुल गया। आप देख सकते हैं कि कहीं से भी कुछ भी आपको नहीं नज़र आ रहा होगा गंदगी, बहुत अच्छा से ये धुल चुका है। तो मैंने स्किप नहीं किया है कोई भी वीडियो को, ताकि आप अच्छे से समझ सके। I hope आपको आंसर मिल गया होगा। मैंने दो दो रिक्वेस्ट एक साथ पूरी करी है, मैंने डेमो भी दे दिया ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के और ब्लैंकेट की भी। I hope आपको अच्छा लगा होगा। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। अच्छा लगा हो तो एक लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। ये लॉकडाउन में हम लोगों ने बहुत ही अच्छा एक्सपेरिमेंट किया। तो चलिए फिर मिलती हूँ नए वीडियो नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, यदि नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching, फिर मिलती हूँ।